तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक विराट न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG the mobile game play video में। अब देखो इस मैच में आपको देखने को मिलेगा कि क्यों क्यों बॉटों पे अत्याचार करने पे पाप पूप चढ़ सकता है। तो यहाँ पे मैं जोरदार रखा हूं और जो भी सीन होंगे यहीं पे होंगे, होने ही वाले हैं। फिलहाल मैं उस कंटेनरों में उतरता हूं, भैया जी एक गन एक पिस्तौल तक मिल जाए बहुत बड़ी बात हो जाती, लेकिन वहां पे कुछ भी नहीं मिलता। लेकिन यहाँ भेराउस आके एक डीपी मिलती है और देखो आगे क्या हो रहा होता है, आगे एक BOT को पकड़ के अत्याचार चल रहा होता है और देखो क्या गलत सीन होंगे उन लोग के साथ।
BOT पेलने जा रहे हैं। सबके सब वहीं जा रहे हैं, एक BOT पेलने जा रहे हैं सबके सब। सब ओपन पे घूम रहे हैं। एक BOT पेलने गया एक।
अब जब मैं दूर की तरफ होता हूं भेराउस के अंदर ये चार बंदे एक अकेले BOT को पकड़ के उसकी पेटी बना रहे होते हैं, बहुत बेरहमी से पेला। मैं क्या करता हूं, मैं अचानक से आता हूं, लेकिन इनको होश खबर ही नहीं है और होश खबर होगी भी कैसे, चारों के चारों BOT पेलने में लगे हुए थे। और इसीलिए मैं कहता हूं यार बॉटों पे अत्याचार बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो चलो अब बात पलट देता हूं मैं, बॉटों के अत्याचार से बात हटा के यार बात करते हैं। काफी बढ़िया बंदे आ रखे हैं जॉर्ज में, चार किल मुझे पहले ही मिल चुकी है और आगे अभी और भी बंदे बैठे पड़े हैं। और सबसे बढ़िया बात यह है कि यार मैं BOT का बदला ले चुका हूं, मजा टैप आ गया। और यार मैं सही बता रहा हूं, जिंदगी में मुझे जितनी भी गालियां पड़ी होंगी ना, उसमें से सबसे ज्यादा गाली BOT लोग देते होंगे मुझे। मतलब एक तरफ मैं बोल रहा हूं कि भैया बॉटों को छोड़ दो, अत्याचार मत करो उन पे, दूसरी तरफ बेरहमी से तब तक गोली चला रहा हूं जब तक बॉटों की पेटी ना बन जाए। मेरे ख्याल से सकारे मेरी रिलोड पे लग गई थी, नहीं तो यार दूसरे वाले की भी पेटी बना देता। खैर जो भी हो, बॉटों को तो पेल लिया, लेकिन अब उस BOT का बदला लेने दो असली बंदे आ रहे हैं और मैं फंस चुका हूं यहां अंदर पे।
हाँ।
और ये दोनों बंदे न जाने कहां से आते, लेकिन जितनी भी तेजी से ये लोग आए उससे दो गुना ज्यादा तेजी से ये लोग लॉबी में वापस जाएंगे। मतलब यहाँ पे फाइट भिड़ी रही थी, मुझे लगा यार वेयरहाउस में बैठे होंगे, और ये एक और BOT आ गया। मतलब मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, जिस मैच में मैं ये बताना चाहता हूँ कि यार बॉटों पे अत्याचार नहीं करना चाहिए, उसी मैच में तीन तीन BOT मेरे मुंह के सामने आ रहे हैं। अब कैसे ना मारूं यार, तीन किल तीन केडी बहुत बड़ी होती है। अब देखो कोई है नहीं, खाली है, सुनसान माहौल चल रहा है, तो भैया BOT की बेशक पेटी बनाओ, लेकिन जो उन चार बंदों ने सीन किया कि यार मैं बगल में खड़ा हो चुका हूं और वो फिर भी BOT पे पेल ले, तो यार दिक्कत हो जाएगी उस टाइम। खैर उसके बाद झोर्ज बिल्कुल खाली हो चुका है, या तो कैंपर बचे होंगे, और उसके बाद मैं सीधा रुझोक आ जाता हूं।
है।
अब ये वाला स्प्रे इतना शर्मनाक था कि भैया रजाई पे मुंह डाल के सो जाना चाहिए मुझे, बिल्कुल सो जाना चाहिए। मतलब तुम्हारे भाई ने 40 गोली चलाई और 40 पे से सिर्फ 4 गोली चली। लेकिन ऐसा नहीं कि भैया मैं शर्म मान के चल दूंगा, ऐसे नहीं, बेशर्मों की तरह बिल्कुल गाड़ी ठोक देता हूं। अब सही है यार, मतलब लंबे स्प्रे नहीं मारने पड़ेंगे, ठीक ठाक स्प्रे देंगे, क्लोज रेंज में देंगे। अब बंदे आगे के आगे वाले घर पे बैठे पड़े हैं और मैं इधर पे आता हूं। तो देखो वो नॉक मेरा टीममेट कर गया था, लेकिन जहां तक मुझे पता है उसके टीममेट लोग इधर जिंदा हैं अभी भी। तो करना क्या यार, बंदरों की तरह उछल कूद करते हुए आगे वाले घर पे चिपक जाऊंगा, बिल्कुल खिड़की के अंदर घुस जाता हूं और इसके ठीक आगे पे ही देखो कहां होते हैं बंदे। अब यहां पे जो सीन हुए, जब पहले बंदे को पेला, उस सीन को कहते हैं सांप की दाढ़ी में तिनका। मतलब यार जो सांप बनने की आदत है वो कभी भी नहीं छूटती कुछ लोगों की। घर हो, झाड़ी हो, जंगल हो, कहीं पे भी कुछ भी हो भाई, लेटना जरूरी है। तो वो बंदा बाहर खिड़की के साइड लेटा होता है, खिड़की है कि पता नहीं क्या ही जगह है ये, बहुत सस्ता घर है ये, लेकिन मैं ऊपर से बिल्कुल देख लेता हूँ और भाई को धड़ पेड़ नॉक करके सीधा रस करते हैं। अब देखो बढ़िया सीन ये है कि यार आखिरकार जाके मेरे को चेक्स मिल जाता है। इसका मतलब मेरे सस्ते स्प्रे थोड़े से कम सस्ते हो जाएंगे। तो डिरॉप की तरफ जा रहा हूं, धड़ पैड़ बंदे आएंगे, बहुत ज्यादा लड़ाई होने वाली है, सस्ता स्प्रे दबा के देखने को मिलेगा। लेकिन उससे पहले हम धड़ पैड़ बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एक्स बैट, जिसकी मदद से आप कई सारे games, cricket, football, volleyball, basketball और, और भी कई सारे ई स्पोर्ट्स पे बैट बूट लगा सकते हैं और अपनी प्रेडिक्शन स्किल्स के थ्रू पैसे अर्न कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें आपको मिलता है 100% बोनस अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो आपके फर्स्ट डिपॉजिट में। तो हाँ यार, अगर आपको इस सब चीज़ों का शौक है आप इस ऐप को ट्राई कर सकते हो, इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। और इसी के साथ आगे डिरॉप हुआ होता है, पानी में है डिरॉप, लेकिन यार बंदे मेरी तरफ बहुत ढीठ होते हैं, अंदर घुस के लूट के आ जाते हैं।
अब मुझे लगा था यार छह एक्स मिल चुका है, स्प्रे महँगा टैप का दूँगा बिल्कुल ही, लेकिन स्प्रे बिल्कुल सस्ता रहता है, बस डैमेज दे पाता हूँ मैं। लेकिन टेंशन मत लो यार, आगे जाके झाड़ी में एडजस्ट होने वाला है।
मार।
और हमारे भाई नदी किनारे पत्थर के पास सांप बने हुए होते हैं, तो डैमेज मैं फिर से देता हूं, लेकिन यार बंदा बच के मेरे ख्याल से उस पत्थर के पीछे जा चुका है। तो मैं नेट करने की कोशिश करता हूं, नेट बर्बाद करने की कोशिश करता हूं। और मेरे को ये नहीं पता कि उस बंदे ने कौन सी गन चलाई, लेकिन यार जो भी गन चलाई बहुत बुरी तरह चलाई, सीधा सर पे बजा दिया और हेल्थ की ऐसी तैसी हो गई। तो मैं हील हूल करता हूँ, वो बंदा उसको भी डैमेज हुआ है थोड़ा सा, तो भाई भी हील हूल करेंगे, और लेकिन उतने में ही पीछे से एक गाड़ी आ जाती है।
गाड़ी आई पीछे से। ए डब्ल्यू एम वाला कहाँ है? मुझे दिख भी नहीं रहा।
और यहाँ पे मैं गलती से झाड़ी और गाड़ी दोनों में एक ही टाइम पे एडजस्ट कर देता हूं। मतलब गाड़ी झाड़ी के पार से जा रही होती है, मैं बोलता हूं यार गोली की कमी नहीं है, अंधा चलाओ। वैसे अब कमी होने वाली है यार, काफी काफी बर्बाद कर चुका हूं मैं। और साथ ही साथ पीछे एक बंदा पानी में पूरी जान से छलांग लगा चुका है, लेकिन यार सांस लेने बाहर आना ही पड़ेगा। और जब बाहर आएगा यार मैं यहीं पे रुका पड़ा हूं। और उस बंदे की सारी मेहनत पेटी में मिल जाती है। मतलब यहाँ से मेरे को हेडशॉट हेडशॉट दिया भाई ने, पानी में छलांग लगाई, जान लगा के वहाँ तक तैरा। उसके बाद जैसे ही बाहर आया यार मैं यहीं पे बैठा पड़ा हूँ और यहीं से बैठे बैठे बंदे की पेटी भी बना देता हूँ।
फाइट भी क्या करना
और यहाँ पे मैं सोच रहा था कि यार जो भी एक्शन बचा कुचा था सब कुछ यहीं पे हो चुका है, अब दोबारा बंदे ढूँढने जाना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे आके पता चलता है कि यार वो जो गाड़ी गई थी जिसपे झाड़ी पे एडजस्ट किया तुम्हारे भाई ने, वो गाड़ी ऊपर ही कहीं रुकी है और वो न जाने किससे फाइट ले रहे हैं, बहुत को न पेल ले हूँ। खैर जो भी हो, करना क्या था, मैं बोलता हूँ यार इससे पहले वो आपस में टिल जाएँ, हम उन पे अंधा रस कर देते हैं।
ये सांप बना हुआ है गाड़ी पे। ये सांप ने बना दिया साले सांप बना है।
और ये वाला सांप मेरे मुँह के सामने से, मतलब यहीं पे गाड़ी घुमा रहे हम, हमारे सामने से किल लेके भग जाता है। और उस बंदे को भी वहीं पे जाना था जहाँ पे सांप लेटा बैठा है। ये भी नहीं कि यार गाड़ी आ रही है गाड़ी पे स्प्रे दे दूं, नहीं भैया हम तो किल नहीं देंगे, हम सांप को ही किल देंगे। तो वो बंदा इधर पे आता है और इधर सांप डस लेता है और उसके बाद हम सांप को पकड़ लेते हैं। खैर उसके बाद सब कुछ खाली हो जाता है, आखिर कार जाके वहां पे सारे सीन खत्म होते हैं। और वहां से निकलने के बाद मुझे यसनाया पलियाना जाना पड़ता है। अब देखो ये जगह मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, इतने सारे घर, इतने बड़े घर, यार कैंपिंग दबा के होती है।
क्या कुत्ता रहेगा हुआ वहाँ की लड़ाई हो रही है। लेफ़्ट में।
और देखो ये जगह मुझे बेशक पसंद नहीं है, लेकिन यार किल तो करनी पड़ेगी, केटी किसको पसंद नहीं है। तो किल बढ़ाने के लिए मुझे यहाँ पे भी रस करना पड़ता है। और सामने वाले घर पे ही दो squad आपस में लड़ भिड़ रही हैं बिल्कुल।
बच गए। चलते हैं चलते हैं। लड़ाई हो गई।
और आते आते यार मैं काफ़ी ज़्यादा लेट हो चुका हूँ, मतलब छत पे जाके पेटी पूटी बना चुके हैं बंदों की और मैं काफ़ी देर पे इधर आ रहा हूँ। लेकिन जो भी बचे कुचे बंदे यार उन्हें पेलने की फुल तैयारी है। अब देखो ये एक वजह है कि मुझे ये जगह बिल्कुल पसंद नहीं है, रस करने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है और ठीक से पता भी नहीं चलता यार कौन कहाँ पे क्या करके बैठा है। लेकिन अब घुस चुके तो यार पेलना भी पड़ेगा। और आओ जरा इस स्लो मोशन में देखते हैं क्या सीन हुए। मैं बाहर गया, मैंने AKM से डैमेज दिया, उसके बाद मैं कवर में आने की पूरी कोशिश करता हूं। मानता हूं उस बंदे ने गोली मारी, ना ही मेरा वेस्ट डैमेज हुआ ना ही हेलमेट, और यार ऐसा लगा कि सिर्फ एक गोली में एक प्रतिशत हेल्थ बाकी है। अब मुझे नहीं पता ऊजी इतनी ज्यादा खतरनाक कब हो गई कि यार एक गोली में इतनी हेल्थ ले जाए। मैं मानता हूं ऊजी खतरनाक गन है, लेकिन यार ये कुछ ज्यादा ही डैमेज हो गया मेरे ख्याल से। हो सकता है वो बंदा लैग हो रहा हो। खैर जो भी हो, जैसे तैसे करके जिंदा हूं मैं यहाँ पे, और दोनों बंदे रिवाइव हो चुके हैं ऊपर पे और होंगे अब गलत सीन।
और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो बंदों को पेलने के लिए हमें इतना सारा टाइम लग रहा है और तांबे पे सुहागा करने के लिए भाई ने समूह भी कर दिया है। अब तो और भी रस नहीं कर सकते। खैर मैं भगते हुए नीचे आता हूँ क्योंकि यार बंदे ने बहुत डैमेज दे दिया था। नीचे आके हील हूल पेलता हूँ और इन लोगों ने सारे समूह इसी घर पे फेंक दिए हैं और अब समूह में एडजस्ट देखने को मिलेगा। मैं नहीं करूंगा एडजस्ट, वो लोग करेंगे।
ये कहाँ से आ गए भाई? स्मोक से कूद के नीचे आ गया।
और ये लोग न जाने कब कहाँ कूद जाते हैं और समूह में एडजस्ट करके हमारे भाई को नॉक कर देते हैं। अब टू ही वन करना पड़ेगा।
मेरे सामने है।
और जिस हिसाब से उस बंदे ने पहले ऊजी पटकाई थी, मुझे लग नहीं रहा था यार यहाँ पे मैं बच भी पाऊंगा। मतलब एक गोली से 90% से ज्यादा हेल्थ गायब हो गई। तो यार इस बार तो खुला रस कर रहा है, इस बार मेरी पेटी बन जानी चाहिए थी, लेकिन किस्मत चमक गई। उस भाई ने सारी की सारी गोलियां मिस कर दी अपनी और मैं एक ही चिपका बैठा। और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो किल मिलती है मुझे। मतलब दो बंदों को पेलने के लिए इतना सारा टाइम वेस्ट हो गया यार कि क्या ही बताऊं। अब देखो वहां पे दो बंदों को पेलने के लिए घंटों भर लग गए, लेकिन अब यहाँ पे आगे वाले घर पे भी दो बंदे बैठे पड़े हैं और इन लोगों की पूरी तैयारी होती है घर पे कैंप करके बैठने की। दिख भी नहीं रहा है कोई।
पर दबा के।
और नेट फटने का इंतजार तो मैं ऐसे कर रहा था कि न जाने क्या ही हो जाएगा। एक नेट से पूरे चार बंदे पेल जाऊंगा मैं, ऐसे रुक रखा था। और हुआ कुछ भी नहीं, बिल्कुल कुछ भी नहीं हुआ।
दबा चल मैं घुस रहा हूँ।
अब यहाँ पे मैं सोच रहा था कि यार यहाँ पे इन्हें आराम से पेलेंगे, जल्दीबाजी नहीं करेंगे, लेकिन हमारे भाई को पूरी जल्दी होती है अंदर घुसने की। भाई अंदर घुसते हैं और भाई के गोलियां घुसा दी जाती हैं, लेकिन मैं टाइम पे पीछे आ जाता हूँ और पेल देता हूँ। और यहाँ पे देखता हूँ तो यार बंदे पे ग्रोजा पड़ी बैठी है। अच्छा हुआ मैं एकेएम से सर पे गोलियां लगती है मेरी, हाँ तुक्कों में लगी, लेकिन यार बहुत ही बढ़िया हुआ, सही तुक्के लग गए और उसकी वजह से जल्दी ढिल जाता है वो। खैर वहां पे दो बंदे पेलने के लिए दो मिनट भी नहीं लगे, बहुत जल्दी अंदर घुसे, पेल दिया और निकल लिया वहां से। और यहाँ पे आगे एक बंदा गाड़ी लेके घुसा है। अब देखो नेट कैसे इस्तेमाल किए जाते हैं, ये भाई हमें बताएंगे यहाँ पे।
और इस बंदे ने चार सेकंड के अंदर चार नेट फेंक दिए। मतलब यहाँ पे मैं नीचे बैठ के गिने जा रहा हूँ, एक नेट, दो नेट, तीन नेट कब खत्म होगा? चार नेट फटते हैं, उसके बाद आखिरकार जाके नेट खत्म हो जाते हैं उसके। अब भाई ने दिमाग बढ़िया लगाया है ना, चार के चार नेट फेंक दिए, लेकिन हम लोग थे बहुत ही ज्यादा आलसी। हम लोग सीधा नहीं घुसे, हम लोग नीचे बैठे रहे, आराम से रुके रहे और उसके बाद अंदर घुसे। और वो बंदा उस छोटे कमरे में बैठा पड़ा है, तो यार मेरा नेट कैसे नहीं फट सकता है?
कैसे नहीं मरा नेट से फिर?
हाँ, यही बात मैं अपने आप से पूछ रहा हूं, ये बंदा कैसे नहीं मरा नेट से? नेट बिल्कुल कुक करके फेंका, बिल्कुल कमरे के अंदर गया नेट, सिर्फ और सिर्फ डैमेज हुआ। और देखो जब भी मैं उस कमरे में बैठता हूं और जितने भी बार उस कमरे में नेट आया मैं हर बार ठिला हूं, मेरी सौ एच पी हो, हजार एच पी हो, मैं हर बार ठिला हूं। और ये सीन देख के ना मेरा पूरा का पूरा विश्वास हट चुका है नेट से। मैं सोच रहा हूं यार अब से नेट उठाऊं ही ना, मतलब उस छोटे कमरे में नेट फेंक के बंदा नहीं ठिला तो यार इंसान का विश्वास कैसे नहीं हटेगा नेट से।
अबे मुझे लगा रोकना हो।
अब यार मैं ये नहीं समझ पाता कि कुछ लोगों को गाड़ियों से क्या दुश्मनी है। मैं तो गाड़ी के पीछे भी नहीं बैठा हूं, फिर भी गोली चलाए जा रहे हैं गाड़ी पे।
स्नाइपर है पीछे यार। कहाँ नॉक
और इन लोगों का लगता है कि यार गाड़ी फोड़ने के बाद ये लोग पूरे चौड़ में ओपन से रस कर सकते हैं। मतलब यहाँ पे मैं ठीपी पे लेके बैठ के देख रहा हूँ, बंदा भगे जा रहा है ओपन में, तो मैं छह एक्स निकालता हूँ, सस्ता स्प्रे काम कर जाता है और उस बंदे की पेटी बन जाती है। अब बस एक ही बंदा बाकी है जो कि यार स्मोक कर चुका है, तो हाँ भाई स्मोक से भगते हुए आएंगे। और देखो मेरे पे नेट तो बाकी नहीं थे, लेकिन मैं अपने टीममेट से नेट ले लेता हूँ बेशर्मों की तरह। और यार आखिरकार चार नेट के बाद कुछ होगा यहाँ पे।
डिस्ट्रैक्शन के लिए डाल रहा होगा क्या पता। देख भी सकते हैं कुछ भरोसा नहीं है।
पेड़ पे है। हाँ वो रहा सांप बना हुआ दिख गया। स्नाइपर दूँ?
तो एक खुले में लेटे हुए सांप को पेलने के लिए मुझे चार नेट फेंकने पड़ते हैं। मैं समझ गया यार, अगर मुझे किसी को नेट से ठिलाना है तो मुझे चार नेट फेंकना चाहिए। मतलब चार बंदे बैठे हैं तो यार सोलह सोलह नेट करने चाहिए मुझे, तब जाके कुछ उखड़ेगा। बहुत ही बुरा यार, बेकार है भाई। मैं सोच रहा हूँ गोलियाँ भर लूँ, हीलिंग भर लूँ, लेकिन नेट जो तीन उठा के मैं भगता हूँ यार, छोड़ दूँ उन्हें उठाना, कुछ काम का नहीं है भाई। कमरे में नेट फेंका, बंदा नहीं ठहरा, विश्वास हट चुका है, दिल टूट चुका है। खैर आज की वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, आखिरी बंदा ठिल गया नेट से, भले ही तीन चार नेट करने पड़े लेकिन यार ठिला तो सही कम से कम। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते मेरे इन सस्ते नेट के लिए लाइक पेलना मत भूलना, और देखो बॉटों पे अत्याचार कर रहे हो तो यार सोच समझ के करना, गलत सीन भी हो सकते हैं। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही। जाते जाते एक एक्स बैट चेकआउट करना मत भूलना, उसके लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।